भाई आज लिटरली कम से कम कम से कम पाँच से छः दिन के बाद वीडियो बनाने में लिटरली मजा आ रहा है। और देखो यार, वैसे तो मैं बोलता नहीं हूँ, but I just want you guys to watch this video till the end, क्योंकि आज बहुत कुछ डिस्कस करने वाले हैं हम। और हमारे जो सीईओ हैं Richard Arnold, उन्होंने कल शाम मैनचेस्टर United fans के साथ एक मीटिंग रखी थी, एक छोटा सा मीटअप था। बेसिकली वो fans प्रोटेस्ट करने के लिए आए थे और जब ये बात Richard Arnold को पता चली तो वो उस pub पहुंचे जहां वो लोग बैठे हुए थे और वहां जाकर उन्होंने सबसे पहली चीज जो उनके लिए की वो उनके लिए बियर परचेज करने की की और उसके साथ उन्होंने बैठकर वहां बाद में बातें की और डिस्कस किया क्लब के बारे में। अब देखो यार, एड वुडवर्ड जब 2013 में अपॉइंट किए गए थे एज सीईओ, उनके टेन्योर में United fans खासे गुस्सा रहे थे क्योंकि कभी भी कोई फैन इंटरेक्शन नहीं हुआ था, कभी भी कभी भी आकर एड वुडवर्ड ने fans के साथ बैठकर बात नहीं की थी, उनके जो सवाल थे उनके सवालों का जवाब नहीं दिया था और सबसे पहली चीज उन्होंने एक रिलेशनशिप बिल्ड करने की कोशिश नहीं की थी। यहां पर हम 17 साल में पहली बार देख रहे हैं जब एक सीईओ आकर fans ग्रुप के साथ बात कर रहा है और इतना ओपनली आकर क्लब में चल रही दिक्कतों के बारे में बात कर रहा है, Glazers के बारे में बात कर रहा है और साथ ही साथ आने वाली साइनिंग्स के बारे में बात कर रहा है। हम सबको पता है कि हम लास्ट ईयर कितना ज्यादा परेशान थे, जो टीम से न्यूज निकल कर आती थी, लीक्स जो हो रहे थे। कल Richard Arnold ने ये बोला कि भाई जो प्लेयर्स या फिर जो लोग लीक्स निकाल रहे थे वो अब इस क्लब का हिस्सा नहीं है। सीधा सा, सा, सादा सवाल किसके ऊपर जा रहा है, ये सारा इशारा किसके ऊपर जा रहा है? कौन-कौन से ऐसे लोग हैं जो कि क्लब छोड़ के गए हैं? सबसे पहले तो स्काउट डिपार्टमेंट के लोग छोड़ के गए हैं, उसके बाद हमारे जो बैकरूम स्टाफ के 2-3 लोग थे वो छोड़ के गए हैं, उसके साथ-साथ हमारे प्लेयर्स, जी हाँ, और कौन से प्लेयर्स? युआन माटा कभी ये करेंगे नहीं, नमानिया मैटिच ये कभी करेंगे नहीं। रही बात अगर मैं बात करूं पॉल पॉगबा और जेजे लिंगार्ड की, it is, it might be possible, especially for Paul Pogba. I'm not going to say Jesse Lingard, but with Paul Pogba, it is possible that he was one of those players जो कि लीक कर रहे थे। और जब डीन हेंडरसन के बारे में you know सवाल उठाया गया तो डीन हेंडरसन का नाम सुनकर you know Richard Arnold मुस्कुरा दिए। उन्होंने यही कहा कि Dean Henderson might also leave. तो भाई देखो, यहाँ पर एक तरीके से क्लियर कट पिक्चर मिल रही है हमें कि क्लब में जो चीजें हम बाहर से देखकर ऑब्जर्व कर रहे हैं, जो ल-, जो बंदे प्ल-, अभी इस वक्त पे United का हिस्सा हैं, वो भी सेम दिक्कतों का सामना कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखो, एक चीज जो सबसे अच्छी निकल कर आई वो ये था कि Richard Arnold ने ये बोला कि पैसा है और Frenkie de Jong की डील पर हम बहुत ही सलीके से वर्क कर रहे हैं और हम you know time ले रहे हैं, अपना एनालाइज कर रहे हैं, क्योंकि इस डील में पैसे के अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं जो कि इन्वॉल्व हैं और इसीलिए डील थोड़ी सी टफ है। अगर यहाँ पर देखो, सबको पता है कि यूनाइटेड के पास चैंपियंस लीग फुटबॉल तो नहीं है और यूनाइटेड के पास जितना बार्सिलोना पैसा मांग रही है शायद उतना देने का उनका मन भी नहीं है। लेकिन अगर Richard Arnold ये क्लियरली बोल रहे हैं कि the manager wants him, we know that you know United are scouting him, United are trying to convince him, तो भाई एक चीज Richard Arnold ने कल चाहते ना चाहते हुए ये चीज तो क्लियर कर ही दी। अब वो पता नहीं वो उनके अंदर की फीलिंग बोल रही थी या वो जो शराब वो पी रहे थे वो बोल रही थी, क्योंकि अक्सर इंसान शराब के नशे में सच ही बोल देता है। तो यहाँ पर देखो, अगर Frenkie de Jong की मैं बात करूं तो Frenkie de Jong के केस में ना हमें पता है कि बार्सिलोना के पास अगर अच्छा ऑफर जाएगा तो वो सेल कर देंगे। यूनाइटेड टाइम ले रही है, लेकिन I think we are in the end game now. और क्योंकि अब ये ऑडियो रिलीज हो गया है, अब ये वीडियो रिलीज हो गया है, ये स्टेटमेंट निकल कर आ गए हैं, तो यूनाइटेड को अब थोड़ा सा ना पुश करना पड़ेगा जल्दी ये डील ओवर the line ले जाने के लिए और इस, इसको कंफर्म करने के लिए। ये मेरा खुद का परसेप्शन है, ये मैं नहीं कह रहा कि आप इस पे you know भरोसा करिए, लेकिन आप खुद सोच के देखिए कि जब एक क्लब सीईओ आकर ये स्टेटमेंट दे रहा है और वो पब्लिक हो रही है स्टेटमेंट, और उस और उनको पता भी था ये स्टेटमेंट पब्लिक हो जाएगी, तो कहीं ना कहीं एक तरीके से पीआर स्टंट भी हो सकता है Richard Arnold की साइड से। मैं ये नहीं कह रहा कि Richard Arnold एकदम सही है और you know वो क्लब का एकदम भला कर देंगे, लेकिन उन्होंने बहुत सारी चीजें ऐसी बोली जो कि सेंस लाती हैं। उन्होंने ये बोला कि आप कितने भी क्लब्स को देख लो जिन्होंने भी स्टेडियम बनवाए हैं या कुछ भी किया है, उन्होंने इन्वेस्टर्स को you know invite किया है। यूनाइटेड को भी इन्वेस्टर्स को इनवाइट करना पड़ेगा, यूनाइटेड को और इन्वेस्टर्स की जरूरत है अगर वो ट्रेनिंग फैसिलिटीज इंप्रूव करना चाहते हैं, अगर वो ओल्ड ट्रैफर्ड या फिर कोई नया स्टेडियम बनाना चाहते हैं बेसिकली, और हम अगर यूथ की जो फैसिलिटीज हैं उनको इंप्रूव करना चाहते हैं या फिर हम विमेन फुटबॉल की जो फैसिलिटीज हैं या जिम है उनको इंप्रूव करना चाहते हैं, which makes absolute sense because club में हमारे ओनर्स पैसा इंजेक्ट करते नहीं हैं और हमें पता है कि इतना सारा काम कराने के लिए एक बहुत ही ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी की जरूरत पड़ेगी, तो इन्वेस्टर्स तो चाहिए ही चाहिए होंगे। अब इन्वेस्टर्स कब आते हैं? जब आपका कमर्शियल वैल्यू ज्यादा हो और आप you know pitch पर भी सक्सेस हासिल कर रहे हो। इस वक्त पे यूनाइटेड पिच के ऊपर सक्सेस हासिल नहीं कर रही है। सबसे बड़ा मेन मुद्दा यही है कि क्यों हम प्लेयर्स को लाने के लिए इतना ज्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं। अब यहाँ पर जब बात की गई कि भाई Glazers के अगेंस्ट जो प्रोटेस्ट चल रहा है तो क्या उस पर Richard Arnold बैन लगाएंगे, ऐसा करेंगे? उन्होंने कहा नहीं, मैं ऐसा कुछ भी नहीं करने वाला, I understand their sentiments, आप लोग प्रोटेस्ट कर रहे हो वो करो, लेकिन आप ओल्ड ट्रैफर्ड के अंदर फ्लेयर वगैरह लेकर आ, लेकर आओगे तो वो अलाउ नहीं किया जाएगा, which make absolute sense. हम सबको पता है ईएसएल के टाइम पे भी यही हुआ था, जब लोग लिवरपूल वाले गेम से ठीक पहले पिच पर उतर गए थे और उन्होंने गोल पोस्ट वगैरह तोड़ दिया था। तो वो चीज़ एक तरीके से नहीं you know कोई भी अप्रिशिएट करता। इवन fans जो उस दिन थे वहां पर बहुत कम लोग फील्ड पर उतरे थे, बट ठीक है, that is another part of it. अब यहाँ पर अगर मैं बाकी साइनिंग्स की अगर बात करूं तो उन्होंने ये बोला कि हमने सबसे ज्यादा पैसा खर्च किया यूरोप में, लेकिन अगर आप मुझसे कभी चल के, मतलब आप अगर मुझसे कहोगे कि कहाँ है वो पैसा, कौन सा प्लेयर है ऐसा जो डिलीवर कर रहा है उतना पैसा खर्च करने के बाद, तो उन्होंने बोला कि सॉरी मैं वो दिखाने में आपको सक्षम नहीं हो पाऊँ क्योंकि वो कुछ निकल कर ही नहीं आया उसका आउटकम। हम बस, और उन्होंने बोला भी ये चीज़ कि मुझसे पहले जो लोग काम कर रहे थे मेरा काम करने का तरीका बहुत अलग है। हम सबको पता है जब रिचर्ड, Richard Arnold अपॉइंट किए गए थे तो बहुत ही clear clear you know statement आया था डेविड ऑनस्टीन का, फैब्रिजियो रोमानो का, एंडी मिटन का जो कि बहुत क्लोज यूनाइटेड से, जॉनथन श्रेगर का, लॉरी विटवेल का, इन सब ने you know Karl N का वगैरह सबका यही स्टेटमेंट था कि सीईओ की पोस्ट पर आने के बाद भी फुटबॉलिंग साइड में Richard Arnold का इन्वॉल्वमेंट नहीं रहेगा उतना, क्योंकि वो फुटबॉल के बारे में उतना नहीं जानते जितना जॉन मर्टा और या फिर जो भी लोग अपॉइंट किए जाएंगे उन सारी चीजों को करने के लिए, which makes absolute sense to be very honest. क्योंकि यहाँ पर हमने आठ साल जब वुडवर्ड को दिए तब हमने यही चीज देखी कि वुडवर्ड ने डिसीजंस जो लिए वो फुटबॉलिंग डिसीजंस नहीं थे, वो फाइनेंशियल डिसीजंस थे, वो ऐसे डिसीजंस थे जो कि क्लब को पैसा ला कर दें, वो क्लब को नए you know advertisement ला कर दें, नए स्पॉन्सरशिप डील्स ला कर दें, लेकिन कभी भी उन्होंने फुटबॉलिंग साइड पे फोकस करने की जहमत नहीं समझी। अब यहाँ पर देखो यार, Richard Arnold ने एक चीज जो बोली उससे पूरा फैन बेस रिलेट कर सकता है कि लास्ट सीजन अगर मैं याद करूं तो last season was, was a shit show and I completely agree with that part भाई, क्योंकि हमने लास्ट सीजन जितना एक्सपेक्ट किया था उसका एक परसेंट भी अचीव नहीं किया। अब आप सोचो एक ही विंडो में जब राफेल वारान, जेडन सेंचो और क्रिस्टियानो रोनाल्डो को लेकर आते हो तो आप ये सोचते हो कि इस साल आपका क्लब एक ट्रॉफी जीत ही जीत लेगा, लेकिन हमने ना चैंपियंस लीग सिक्योर की, जबकि हमारी टीम में मिस्टर चैंपियंस लीग थे और चैंपियंस लीग वरान भी थे, you know अब तो बहुत ट्रोल किया जा रहा है, अ, वरान को, बट ठीक है, हमने जेडन सेंचो को साइन किया और इतने सारे प्लेयर्स होने के बाद भी ब्रूनो, डेहिया, रैशफोर्ड, you know हम चैंपियंस लीग सिक्योर नहीं कर पाए। हम प्रीमियर लीग में रौंदे गए नाइन नील के एग्रीगेट से लिवरपूल से, हमने सिटी के आगे घुटने टेक दिए, हम वॉटफोर्ड से हारे, लेस्टर से हारे, ब्राइटन से हारे। हमने ऐसे ऐसे गेम्स में पॉइंट्स ड्रॉप किए जहां हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे थे पॉइंट्स ड्रॉप करना या हम हारना। और यही एक चीज है क्यों यूनाइटेड का फैन बेस इतना ज्यादा इम्पेशेंट है, और जो you know जो छोटे-छोटे ग्रुप्स प्रोटेस्ट करते हैं आए दिन, उसका सबसे बड़ा मेन रीजन ये है कि क्लब की तरफ से कभी भी fans को कोई क्लैरिटी नहीं दी गई कि हम आपके साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। आप देखिए जितने भी क्लब सक्सेसफुल रहे हैं पास्ट में भी, और या फिर पास्ट में अगर यूनाइटेड भी सक्सेसफुल था, तो उसका मेन रीजन ही यही था कि there was a clarity between the fan groups and the manager और the club officials. आप अगर सर एलेक्स के टेन्योर की भी बात करो तो sir Alex always used to make sure कि वो fans के सवालों का जवाब दे, ठीक है ना। यहाँ पर आज के टाइम में हमने पहली बार, पहली बार you know 8 साल 9 साल में देखा है कि कोई क्लब ऑफिशियल आकर फैन बेस से बात करने को तैयार है। हम सबको पता है कि पेंडेमिक के टाइम पर जो फैन फोरम रखा गया था उसमें भी फिजिकली प्रेजेंट नहीं थे जोल ग्लेजर, वो उन्होंने you know online के थ्रू उनसे बात की थी और बहुत सारे वादे किए गए थे। अब वो वादे इसीलिए भी किए गए थे क्योंकि उस टाइम पर जो सुपर लीग का जो आइडिया था वो नया-नया था और क्लब बहुत प्रेशर में था। जोल ग्लेजर को आके पब्लिकली अपोलोजाइज भी करना पड़ा था उस बात के लिए जो चीजें हुई थी। तो यहाँ पर Richard Arnold का फैन ग्रुप के साथ जाकर फिजिकल मीट करना, उनके साथ बैठकर बात करना, इतना ओपनली Transfers के बारे में डिस्कशन करना, ये एक पॉजिटिव साइन है ना। मैं ये नहीं कह रहा कि Richard Arnold पे आंख बंद करके आंख मूंद कर भरोसा कर लो, नहीं भाई, देखो ये एक तरीका हो सकता है फैन बेस को शांत कराने का और एक तरीके से उनको इतना दिलासा देने का कि नहीं Frenkie de Jong आ ही जाएगा। बट बात सिर्फ Frenkie de Jong की नहीं है, बात बाकी साइनिंग्स की भी है। जूरियन टिम्बर की बात, बात है, you know Christian Eriksen की बात है, नंबर 6 की, क्योंकि हमने कमारा को जाने दिया, हमने you know कोई भी चैलेंज पुट नहीं किया बिसुमा के लिए। हम, हमें पता है कि अगर हम एनडीडी को लेकर आएंगे तो हमें 70-75 मिलियन देने पड़ेंगे। बाकी प्लेयर्स भी हैदराबाद वगैरह भी हैं, ठीक है ना। ग्रेवनबर्च के लिए हमने आइडिया भी पुश नहीं किया था कि एटलीस्ट हम ऑफर लेकर जाते। निको बरेला के लिए हम जा सकते हैं, हमने अभी तक शुरुआत नहीं की। तो ये एक रीजन है क्यों, क्यों United का फैन बेस इतना ज्यादा इम्पेशेंट है। अब देखो यार, एज अ फैन आप हमेशा यही चाहते हो कि आपका क्लब अच्छा करे, आप हमेशा यही चाहते हो कि आपका क्लब ट्रॉफीज जीते, लेकिन सिर्फ पैसा खर्च करने से ट्रॉफीज नहीं जीती जाती, क्योंकि पैसा खर्च करना होता तो इतने साल से हम कर ही रहे हैं ना, लेकिन सक्सेस तो हमें हाथ, हाथ नहीं लगी है। इस बार बहुत सारे लोग, even me, you know, I am disappointed with the way things are going, but पता नहीं क्यों बैक ऑफ my mind कहीं ना कहीं मुझे ये रियलाइजेशन भी हो रहा है, या फिर ये आप कह सकते हो कि मुझे ये लग रहा है कि United की ये विंडो बहुत ही शानदार जाने वाली है, बहुत ही शानदार। और भाई रही बात रोनाल्डो की, तो देखो यार एक रियलाइजेशन तो हमारे मन में भी है और एक्सेप्टेंस भी हमारे मन में होना चाहिए कि हम सबको पता है कि युवेंटस छोड़ने से पहले रोनाल्डो ने गोल मारा था युवेंटस के लिए, उन्होंने you know shirt वर्ट उतारी थी, लेकिन वहां पर सिचुएशन अलग थी, वहां पर एलेग्री के प्लान्स में नहीं थे क्रिस्टियानो रोनाल्डो। यहाँ पर एरिक टेन हैग पब्लिकली आकर 2-3 बार ये बात बोल चुके हैं कि भाई रोनाल्डो से आप क्या एक्सपेक्ट करोगे, रोनाल्डो से आप गोल्स एक्सपेक्ट करोगे और he is going to be a leader.
एरिक टेन हैग के लिए रोनाल्डो का एक्सपीरियंस, रोनाल्डो की लीडरशिप क्वालिटी, ये सब बहुत काम आने वाली है। रोनाल्डो ने भी दो बार पब्लिकली आकर ये स्टेटमेंट भी दिया है भाई, जो इंटरव्यूज हुए हैं, कि he is excited to work with Erik ten Hag and he उसने क्लियरली बोला था। और ये मैं नहीं बोल रहा, ये डेविड ऑनस्टीन, लॉरी विटवेल, ये फैब्रिजियो रोमानो के ही you know stated words हैं। रोनाल्डो के ये शब्द थे कि I want to make United great again, ठीक है ना। तो यहाँ पर भाई बहुत ही समझने, सीधी सा बात समझने वाली बात ये है कि एक बंदा जो कि कमिटमेंट दे रहा है सामने से आकर, वो क्यों क्लब छोड़ के जाना चाहेगा। और बेसिकली वर्ल्ड कप का टाइम है, तो रोनाल्डो ऑब्वियसली वर्ल्ड कप के टाइम के बीच में नहीं छोड़ के जाना चाहता। कल जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैं रोनाल्डो वाला पार्ट ऐड करना भूल गया था, लेकिन जब मैं सेकंड चैनल पे थोड़ा सा पार्ट इंक्लूडेड था मेरा वो, तो एक भाई साहब ने लिखा था कि 2000 वर्ल्ड कप, 2018 के वर्ल्ड कप के टाइम भी तो यही हुआ था। भाई 2018 का वर्ल्ड कप सीजन शुरू होने से पहले हुआ था, ये सीजन के बीच में हो रहा है। सीजन के बीच में डिसरप्शन प्लेयर्स नहीं चाहते, और बेसिकली उनको जब वो मूव करेंगे तो नया वापस से शुरुआत करनी पड़ेगी। अगर let's say वो बुंदेसलीगा जाते हैं, ठीक है ना, तो बुंदेसलीगा में उन्हें वापस से शुरुआत करनी पड़ेगी, फैमिली के एक नया एटमॉस्फेयर होगा, तो वो सारी चीजें भी बहुत मायने रखती हैं भाई कि एक प्लेयर के तीन साल के अंदर दूसरी बार you know change करने को तैयार है अपनी location. I think that is also you know a key factor in Ronaldo's transfer saga. मेरे हिसाब से तो Ronaldo is going nowhere as of now. बाकी I can't say कि रोनाल्डो बिल्कुल ही नहीं जाएंगे, नहीं, that would be a too big of a you know prediction that I would be making, तो I won't go that far. अब यहाँ पर भाई देखो Frenkie de Jong के केस में इतना अच्छा इंडिकेशन मिला है, तो I am hoping कि Frenkie de Jong आ जाएंगे। पब्लिक स्टेटमेंट है तो ऑब्वियस सी बात है, we all are very excited. उसके साथ ही साथ क्रिश्चियन एरिक्सन के बारे में भी ये न्यूज आई है कि एक साल की ऑफर कर रही है डील और with a twelve month you know extension as well. और क्रिश्चियन एरिक्सन अभी जो कल रिपोर्ट्स आई थी, he is more close to Spurs than you know United, but चीजें बदलते देर नहीं लगती भाई, ट्रांसफर मार्केट में कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो don't get carried away, don't think के कोई डील अगर क्लोज है तो वो हो ही जाएगी, कोई कोई डील अगर क्लोज नहीं है तो वो बिल्कुल भी नहीं होगी। We all know Spurs were very close to you know to get Darwin Nunez, Darwin Nunez कह रहा हूँ मैं, sorry, Luis Diaz, but Liverpool ने आकर पूरा बाजी पलट दी थी। तो वो एक सिनेरियो है जो कि हमें कंसिडर करना पड़ेगा। उसके साथ ही साथ भाई मिक फीलन के बारे में न्यूज आई कि मिक फीलन को जिस तरीके से डिस्कार्ड किया गया था अंडर रैल्फ रैनिक, उनको एक इंपॉर्टेंट रोल दिया जा रहा है, लेकिन वो मैनेजमेंट रोल नहीं होगा, वो एक तरीके से कैरेक्टर डेवलपमेंट रोल या फिर जो आप कोई भी क्लब के पीछे रहकर, पर्दे के पीछे रहकर काम किया जाने वाला एक रोल होता है, वो ही रहेगा मिक फीलन के लिए। तो let's see how it goes. बाकी यार टायरल मलासिया के बारे में न्यूज आ रही है कि फेनरूट के जो you know full back हैं उनसे हम लिंक थे और अब वापस से रीइग्नाइट करने की कोशिश की जा रही है वो डील, वो नेगोशिएशंस, और Frenkie de Jong के बाद ही बाकी इन प्लेयर्स के साथ डील करी जाएगी। लेट्स सी कि अगले, क्योंकि अचिन ने बोला था भाई तो छह दिन रह गए हैं, if I am not wrong, छह दिन में पता चली जाएगा कि Frenkie de Jong आ जाएंगे छह दिन बाद या और लंबा टाइम लिया जाएगा। तो भाई अगर आप इस चैनल पे नए हैं ना तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा one MUFC को और मोहक अनस्क्रिप्टेड को। ऑल्सो भाई मैं एक चीज बोलना चाहूंगा कि यूनाइटेड एक बहुत ही स्पेशल क्लब है, यूनाइटेड का फैन बेस बहुत स्पेशल है और हमें पता है कि हमारा चैनल यूनाइटेड fans के अलावा बहुत सारे fans देखते हैं। तो एब्सोल्युटली भाई I am thankful to you and we have started our journey towards 25K। तो don't forget to hit the bell icon, don't forget to like this video, comment down below what are your thoughts after this whole meeting and you know the conclusion that you are making out of this entire conversation. And also bhai, don't forget to subscribe. Bye bye, take care.